वरिष्ट वकील राम जेट मलानी अब इस दुनिया का अलविदा कह चुके है पर किस तरीकी के व्यक्तित थे और कितने बड़े नियाविद थे इसको लेकर हमार साथ बाचित का निकले मौजुद है राजय सबास्तान सथ अरशुक वाजपई जी सर देखा जाये तो किसी का भी जाना दुखदाई होता है लेकिन ऐसे में सबसे बड़े वरिष्ट वकील को माने जाते थे आज वो इस दुनिया से अलविदा कह चुके है राम जेट मलानी जी किस तरीके से आप लोग देखते हैं कि मैं समझता हूं विदिक छेत्र में और राजनेतिक छेत्र में राम बार इस पत्पर रह चुके थे इंटरनेशनल बार काउंसिल के भी वो सदस्य थे मैं समझता हूं विदी के छेत्र में लाके छेत्र में उन्होंने जो यश और जो कीरती पैदाकी वो किसी भी दूसरे वकील के लिए उन उस मुकाम को पाना बड़ा दुल्लव होगा अकील बने और तभी से चर्चा और प्रशिति की उनकी प्रारम बूए और कई बार आतंकबादियों के कई बार बड़े-बड़े अपरादियों के केसों की उन्होंने पहरवी की बड़ी आलोचना हुई लेकिन उन्होंने का वकालत मेरा धर्म है और अपने मुख्यल का पक शानवे वर्स की अवस्ता पूरी करके वो गए है इश्वर उन्हें अपने चरणों में अस्थान दे यही हम सब की कामना है जाना दुखदाई है लेकिन एक किस्सा उनका जरूर याद आता है जब वो कोट में मौजूद थे और कोट में मौजूद होने की तुरान उन्हों समय में मिलेगे मैं समझता हूं इतने डेरिंग और इतने इस परस्ट बोलने वाले अधिवक्ता वही हो सकते हैं जिनको अपने उपर बहुत द्रण विश्वास हो अपनी विद्वता पर अपनी योग्यता पर कि न्यायले हमको न्याय देगा वो खुश हो या नाराज यह नहीं करते थे वह तर्थयों और तरकों प्रकेशों की वकालत करते थे वह कभी भी उन्होंने बेंच का उनका आँख देख करके या उनकी क्रपा की पात्र नहीं रहे हमेशा अपने तरकों से अपकी बात बात को बनवाते थे और इसी कारण इतनी बहादूरी से वह बेवा आवना, आ नाइंडी वित्तेल्ली.